नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube channel radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर से एक pitha की रेसिपी लेके आई हूँ। ये दाल का pitha है, इसे चावल के आटे के फरे भी कहते हैं। और ये जो pitha है खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही चटपटा लगता है। इसके अंदर का स्टफिंग, इसके अंदर दाल का स्टफिंग भरा हुआ होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं इस दाल के पीठे को। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, इस pitha को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चना का दाल लिया है। इसे मैंने रात भर के लिए अच्छे से सोक करके रख दिया था। आप चाहे तो इसे चार से पाँच घंटे के लिए रख सकते हैं। इसे मैंने दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लिया। अब हम इसका पानी हटा लेंगे। तो पानी हटाने के बाद अब हम इसे ग्राइंडर जार में डालेंगे। मैं यहाँ पे छोटा ग्राइंडर जार ले रही हूँ, इसीलिए दाल को मैं दो बार में पीसूँगी। अगर आपके पास बड़ा जार है तो आप इसे एक ही बार में पीस सकते हैं। और इसे पीसने के लिए हम पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। इसका हमें एक गाढ़ा सा पेस्ट तैयार करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें दाल का पेस्ट तैयार करना है। बिल्कुल गाढ़ा पेस्ट है और मैंने इस चम्मच से दो चम्मच पानी का यूज़ किया है दाल को पीसने के लिए। अगर ज़रूरत हो तो ही आप पानी का यूज़ करें। तो सारे दाल को हम एक बोल में निकाल लेते हैं और यहाँ पे हम जो बचे हुए दाल है उसे भी पीस लेंगे। तो मैं यहाँ पे इसे ग्राइंडर जार में डाल लेती हूँ सारे दाल को। और इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ चार से पाँच हरी मिर्च और यहाँ पे मैं दस से बारह लहसुन की कली ले रही हूँ और एक से डेढ़ इंच मैंने अदरक लिए थे जिसे मैंने छोटा-छोटा काट लिया है। तो सारा हम यहाँ पे डाल देंगे। मिर्ची की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं और इसे भी हम पीस लेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने पीस लिया है और इसे भी हम सेम बोल में निकाल लेते हैं और इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हम बाकी के चीज़ों को भी ऐड कर लेते हैं। इसमें हमें नमक और हींग ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं जो हींग ले रही हूँ ये पाउडर हींग है। आप कोई भी हींग ले सकते हैं, कोई भी ब्रांड का हींग ले सकते हैं। और हींग हमें यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून से भी थोड़ा सा कम ऐड करना है। और इसके साथ हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे। नमक हमें स्वाद के अनुसार लेना है। इसमें थोड़ा सा नमक हमें ज़्यादा डालना है क्योंकि ताकि जब हम इसे फिलिंग करें चावल के आटे के डो में तो अच्छा टेस्ट आ पाए। और अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने फिलिंग तैयार कर लिया है, इसे हम साइड रख देते हैं। और अब हम इसके लिए चावल का डो बनाएंगे, चावल के आटे का। तो मैं यहाँ पे तीन कप चावल के आटे का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने दो कप डाला है और ये एक कप चावल का आटा मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये मैंने रेडीमेड चावल का आटा लिया है। अब हम इसका डो बनाएंगे। तो इसके लिए हमें गर्म पानी का यूज़ करना है। मैंने गैस पे पहले से ही गर्म पानी रख दिया था और आप देख पा रहे होंगे पानी जो है अच्छा गर्म हो गया है। गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं और इसी पानी से हमें डो को बनाना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करेंगे और ये बहुत ही गर्म है तो पहले चम्मच से हम इसे मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, एक ही बार में सारा पानी नहीं ऐड करेंगे। जितना ज़रूरत होगा उतना हम यहाँ पे पानी डालेंगे। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसे हाथ से मसल मसल के इसका हम डो बनाएंगे।
अब यहाँ पे आटा जो है वो थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो अब हम इसे हाथ से ही मसल के इसका डो बना लेंगे। गर्म पानी से आट चावल के आटे का डो बनाने से जब हम इसमें फिलिंग करते हैं तो ये फटता नहीं है। तो आप गर्म पानी से ही चावल के आटे का डो बनाएं, ठंडे पानी से नहीं। तो यहाँ पे हमें जो डो बनाना है वो सॉफ्ट डो बनाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने अच्छे से मसल मसल के ये डो बना लिया है चावल के आटे का। और आप देख पा रहे होंगे कि जो डो है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हमने बनाया है। अब हम इसे कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इस आटे से पीठा बनाएंगे। तो लगभग 20 मिनट के बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसे थोड़ा सा और मसल के इसे थोड़ा सा चिकना कर लेते हैं। और यहाँ पे हमने आटे को अच्छे से चिकना कर लिया है। अब हम हाथ को अच्छे से पहले वॉश कर लेंगे, उसके बाद आगे की तैयारी करेंगे। हाथ को धोने के बाद हाथ में हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे ताकि हाथ में ये आटा चिपके नहीं। और इसमें से हम छोटा-छोटा सा पोर्शन लेंगे, जितना भी बड़ा आपको पीठा बनाना हो। और इसे हम इसका लोई बना लेंगे और दोनों हाथों के उंगलियों से हमें इसे इस तरह से फैलाना है। इसे हम एक पूड़ी का शेप देंगे। इसे हमें थोड़ा सा पतला रखना है, ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे। और उसके बाद हम इसमें फिलिंग भरेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने एक पूड़ी बना लिया है और जो हमने दाल का स्टफिंग बनाया है उसे हम इसमें रखेंगे। एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें रखेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग रखें। अगर आप पूड़ी का साइज़ बड़ा बड़ा बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा दाल ज़्यादा डालें। तो इस तरह से हम दोनों साइड से इसे फोल्ड कर लेंगे और सभी तरफ से हम इसे सील कर लेंगे। अगर आपको लगे कि दाल गीला ज़्यादा हो गया है, ये नहीं भर पा रहा है, तो आप दाल को थोड़ा सा कढ़ाई में भून लें, इससे ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा और आपको स्टफ़ करने में थोड़ी सी आसानी होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए अच्छे से हमें इसे सील करना है। आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं या फिर आप इसमें इस तरह से डिज़ाइन भी बना सकते हैं, जिस तरह से हम गुजिया बनाते हैं। तो आपको जैसा भी मन हो आप उसे बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने एक पीठा तैयार कर लिया है। इसे हम साइड में रख देते हैं और सारा पीठा हम इसी तरह से तैयार करेंगे। मैं यहाँ पे आपको एक और तरीका बता रही हूँ कि हमें इसमें फिलिंग कैसे करना है। तो मैं यहाँ पे एक लोई ले रही हूँ। इसे हमें गोल कर लेंगे और इसे हमें पूड़ी जैसा नहीं बनाना है, इसे हमें कटोरी का शेप देना है। इस तरह से देखिए दोनों उंगलियों की मदद से जिस तरह से हम कचौड़ी बनाने के लिए कटोरी बनाते हैं फिलिंग भरने के लिए, उसी तरह से। और उसके बाद हम इसमें दाल का स्टफिंग भरेंगे। इससे दाल का स्टफिंग बाहर नहीं आता है और बहुत ही ईजिली आप इसे सील कर सकते हैं। तो इस तरह से हम दाल भर लेंगे और इसे हम अच्छे से इस तरह से सील कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से दाल बिल्कुल भी बाहर नहीं आता है। और अब हम इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे ताकि ये फटे नहीं। आप हाथ में हल्का सा ऑयल भी लगा सकते हैं ताकि ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे इसे डिज़ाइन बना रही हूँ इसमें। देखिए बहुत ही ईजिली आप इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हमें बस मोड़ना है, इसे हमें मोड़ के हल्का सा नीचे प्रेस करना है। तो देख पा रहे होंगे कितना अच्छा डिज़ाइन इसमें बन रहा है। तो बहुत ही ईजिली आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो सारा पीठा जो है इसी तरह से हम बना के तैयार कर लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारा pitha जो है बना के तैयार कर लिया है और बहुत सारा pitha जो है बन के तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। मैंने गैस पे पानी गर्म होने के लिए रखा है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में दो ग्लास पानी डाला है और पानी देखिए, पानी में स्टीम बन रहा है। तो अब हम इसमें एक बड़ा सा स्टैंड रख देंगे। स्टैंड हमें थोड़ा सा ऊंचा लेना है ताकि ये पानी को टच ना करे। आप चाहे तो यहाँ पे आटे का छन्नी भी ले सकते हैं। और अब हम यहाँ पे एक जाली वाला प्लेट लेंगे इस तरह का, जो सभी के घरों में अवेलेबल होता है। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे इस तरह से, देखिए, ताकि जब हम इसमें pitha को स्टीम करें तो ये चिपके नहीं। मैं यहाँ पे pitha को स्टीम करके पकाऊंगी। आप चाहे तो इसे डायरेक्ट पानी में भी उबाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसे सेंटर में रख देंगे और pitha को इस तरह से अरेंज कर लेते हैं। आप यहाँ पे इसे पानी में भी उबाल के pitha को बना सकते हैं, बट उससे क्या होता है, अगर कोई pitha खुल जाएगा तो उसका जो स्टफिंग होती है पूरा पानी में घुल जाता है। तो मुझे ये इजी लगता है, इसलिए मैं यहाँ पे इसे स्टीम करके ही पकाऊंगी। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। और अब हम इसे हाई फ्लेम पे ही लगभग 15 से 20 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। मैं इसे कवर कर देती हूँ और 15 से 20 मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे लगभग 20 मिनट हो गए हैं, तो कवर हम हटा लेते हैं। और यहाँ पे देखिए एक दो pitha जो है वो हल्का सा खुल गया, बट इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम सावधानी से pitha को निकाल लेते हैं। जब हम इसे टच करेंगे तो थोड़ा सा हार्ड लगेगा, यानी pitha हमारा पक चुका है। और आप बीच-बीच में चेक कर सकते हैं, अगर कढ़ाई में पानी ख़त्म हो जाए तो आप पानी इसमें डाल सकते हैं। तो pitha को मैंने निकाल लिया है और pitha हमारा यहाँ पे थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो इसे हम सारा एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो बाकी का बचा हुआ pitha है उसे भी हम सेम प्रोसेस में स्टीम करके पका लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा pitha बनके तैयार हुआ है। मैं यहाँ पे आपको एक pitha को कट करके दिखाती हूँ कि इसके अंदर का स्टफिंग कैसा है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, बहुत ही चटपटा लगता है। तो यहाँ पे आप इसे कोई भी अचार या चटनी के साथ खा सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। मैं यहाँ पे एक pitha को कट कर रही हूँ और देखिए कितना अच्छा अंदर का स्टफिंग दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये pitha की रेसिपी पसंद आई हो या चावल के फरे की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye. और आपको नेक्स्ट रेसिपी किस चीज़ की चाहिए वो भी आप मुझे बता सकते हैं।